क्या क्या रहे बट्या है कि बस जैसे तुम्हारी एग्जाम्स किस टाइम होते हैं कि फैब में खत्म हो जाए रिजल्ट कब आ जाता है कि 10 तक आजाता है बस हमने मार्च में जैसे तुम्हारा विजल्ट आया एक पाटी करेंगे और फिर बस साथी क्लासे शुरू ठीक है ना हां फिर मैं आऊंगी ना फिर हम इकठे पाटी करेंगे एक ठीक है तुम्हारे सक्सेस में भी तुम्हारे प्लस वन चलो शांती से पास कर ली ठीक है के नहीं क्या कह रहे हो प्लस वन हां नहीं पिटे यहां पे दो बनेहें यहां भी तीन और वीज सी रूम्त लेख शीर इस बार हमने प्लसटू तो शुरू करनी कि इसकी सिरू करềंदी तो प्लसटू एक जिए मिड में आए उपर से प्लस 2 बाले फिर उनकी responsability बहुत ज़्यादा हो जाती है ठीक है बचे से już होना होो अब तुम हमारे पर साथ अच्छी तरह से से वे वो गयहोथ पता है तुमे कैसे करना है क्या है क्या नहीं प्लस टू में तुम्हें पहले में ही शुरू में ही नोट्स मिल जाएंगे असाइन्मेंट्स मिल जाएंगी कॉंपिटीशन का आगे भी हमने कॉंपिटीशन कैसे करना है वो सब मिल जाएगा तो इत्विल जिडिट्वी ठीके चिकन पॉक्स पहले हो चुका है व भाझ्यों को इसलिए अगली बर ठीक करो गए ठीक है ना इस्पर जेश जैसको होना था याdewद करोगिंफटीया नहीं रचवी कि तुम seriously बता ना although I agree with you कि तुम बच्चे हो लगता है कि हाई पढ़ाई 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 हम तो बुड़े होगे हमें तो यह अभी काम मिलना चाहिए कोछ है है ना हमारा तो यह हिसाब किताब है पर तुम कुछ करना चाहते हो मतलब है तुम्हारे में पैशन है यह बताओ मुझे हैना बस फिर उसके लिए एक साल और की बात है इतना पैशन स्ट्रॉंग करो कि तुम्हें कुछ ना दिखाई दे अधिए नहीं मैं बत्ते सोच मुझे पता है मैंने आर्मी वालों को बहुत हो पढ़ाया उनको जून में यही प्राबलम होती है हमने घर जाना है हाना क्यूंकि पठान कोट में वह कोई बिहार से आया होता था कोई असाम से आयो है आप कहां से आयो शिवानी आप कहां से ब सब है हाँ ठीक है बट वह हम तुम्हें पहले से शिड्यूल बता देंगे कि भी जो है कौन से दस दिन छुटिया होंगी ठीक है ना उसके बाद बिटा देन आफ्टर देट यू विल गैट आफ्टर प्लस टू है ना तुमारे एप्रिल में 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 पेपर हो जाएगा उसक में जाके क्लासे शुरू होती है तुमारी मेडिकल कॉलेज में हाना यू विल बी एप्सोलूटली फ्री इन में जून जुलाई ठीक है तीन महीने तुमारे लिए काटने मुश्किल हो जाएंगे मैं तुमें बता रही हूं कि हाई करें कि खुशी भी दो दिन चार दिन हफ इस फर वन एंडे हाफ एर ठीक है इतना पैशन स्ट्रॉंग होना चाहिए दिन रात अगर बिटा हमारे दिमांग में तुमारे लिए घूंगता है ना मैं तो यह कहती हूं कि वी आल्वेज सिट कि भी मुझे क्या कल कराना है मैं बच्चों को क्या दूं कॉन सी ऐसाइनमें और दुकांदार वाली बात है हम तो देना चाह रहे है तुम लेना ही नहीं चाहते यह तो गड़ड है तो अवेर ग्रहाक नहीं हो तो है ना कस्टमर अवेरनेस की कमी है तुमारे में हां बिटा तु बोल यह देखिए एक बिजनसमेन हो रहा है हां किमिस्ट्री और फिजिक्स के तो नहीं अभी मिलेंगे क्योंकि फिजिक्स वाले सर तो क्लास में मैक्सिमम करवाते हैं किमिस्ट्री के मैं दे सत्ती हूं किमिस्ट्री के मैं दे सकती हूं किमिस्ट्री के दे देंगे ठीक है ना Biology theoretical subject है इसलिए बायो के तो जितने मर्जी ले लो बाकी तो चीजें practice ये वो धेर सारे questions वो करो ठीक है जितना बिटा मैं तुम्हें बता रहे हूं ये this is promise from my side कि अगर तुम जितना हम करवा रहे हैं ठीक है ना तीनों teachers मतलब चारों teachers math including करके उतना खी कर लो assignments अच्छी तरह से कर लो टेस्ट अच्छी तरह से कर लो तो कोई हस्ती नहीं है कि तुम्हें medical college में जाने से रोख ले कोई मुश्किल नहीं है सिरफ रोज की रोज पढ़ाई रोज की रोज पढ़ाई ऊस इतना किये ज़्यादा तो है यह थीक है हुआ ज्दा है डर ज्यादा है हॉय ये पता नहीं क्या कुछ भी नहीं पेपर देखो गया अगर अच्छी तरह से मेहनत की उगी नहीं तो तो प्रटी मार लो नहीं यह नहीं और इट इस तरफ ध्यान दे दोगे उसी तरफ बढ़ जाएगा अगर बिमारी के तरफ होता है सिर में दर्द ऐसी क्या बात है बट उसकी तरफ ध्यान दे लोगे तो सिर्दर्दी ऐसे लगता पहाड जैसा कि ठीकी नहीं हो ना कि है ना अर अगर उसको घुड़ा सा इधर उधर को करोगे तोड़ा सब नद्यान इदर करोगे तो पता नी कहां पर जाता कहां पर नहीं तो समय कोई ना बटार सद्धियों में क्लिदो मजे तो आते है पर उसके बाद नेंद कितनी आती है है ना शिवानी है ठीक है तो यही चीज है डिस्ट्रेक्शन्स है किस चीज की तरफ डिस्ट्रेक्शन होती है है टीवी में क्या देखते हो मुझे ये बताओं पतानी क्या देखते हो मुझे ये बताओं